अगर दुनिया दा सब तो ज्यादा किसे खिते ने त्रक्की किते ग्यान और विद्या दे खित रहा है तो पंजाब है ये इतियासिकता और ते गल पर्मानत हुंदी है कि दुनिया दी सब तो पहली पुष्ट जेडी रिगवेद इस तर्टीत लिखी गई ठीक है फेर दुनिया दा सब तो ग्यान जेड़ है उधी शिखर जेड़ी है मेरे साब नार ओ गुरुग्रांसाव है उधी रचना भी एसे तर्टीते हुई ठीड़ जो दुनिया दी सब तो पहली उनिवास्टी बनी तक्षिला तो भी पिजाअल च बनी तुशीर दा पद्दर देखो तक्षिला उनिवास्टी दा कि अज जएड़े लोग ते आज हिंदोस्तान दा पड़े है कोई भी ते आज तुशे ते आज बरे जानकारी लेनी है जड़े दो जड़े नाम आंदेने जरूर, जड़े हवाले दिते जानदे है, तो है फाहियान ते ही उन सांग, ए दो चीननी जड़े है उन्हादा हवाला आंदे है, कोई भी पारदा ते आज लिखिया ने जा सकदा इना तो बिना, तो ए कौन से गे, ए विद्यार्थी से तक पढ़ना आए सी, तो साड़े पंजाव दे वी दुनिया तो बहुत देशा तो आकर बच्चे पढ़ दे सी, फेर तुसी देखो किस पदर दा ग्यान से गाए थे, विद्या किस पदर दी दिती जान दी सी गी, पुरातन सामया ची, कि साड़ा एक जड़ा चलो आपा उद आ विदांग दा दर्जा देना प्या, विदांग मत्दा अंग, कोई चीज भी पार्ति समाई देविच, अगर एस हद तक किसे खेतर देविच तरक्ची हो जान दी पड़न देखें तो विदांग के आ जन दा शी विदांग दर देखा तो पाननी ने विदांग बनाता, और तुससे देखो कि अज बो कि आज साठों को मैं एक डाक्टर हो अन्यवजीपों कि अज साठों को केञ़् शृविच सबाइंरे कि न कि आज सब Tech candles देख सकते के जिनूंह आ फानांग अवाज किसंटर कल केड़े अकरकितोगे का ज convicted आज साठे को एम रीज चैन ने आज सब्स तुसी देन देखो कि ओस ने देवनागरी लिपी जड़ी आए बनाई कि दुनिया दी को लिपी है जड़ी मतलब जिन्हों आप फोनेटिकली अरेंड कहने है कित्थों को इता शब्द अखर उचारया जन्द है गले तो शुरू हो के फिर तालू ते फिर दांद बुल बुला सब्सक्राइब तो शुरू है जड़ी इक इक चीज ठीक शाबत हो रही है इन्नी वड़ी देन है उदी जिन्हों आप फोनेटिक्स कहने उचारण विद्या देविच ओधी वड़ी जड़ी समझ है अचा फेर आप चलो पुरातन समया दिगा लाए हून आप आजन्या हून जो पंजाब बारे लिख्या है है अपने परवाव जड़े एंग्रेश जड़ा इंग्लेंड तो आया है जड़ा एक अमरसरसंदी नम्मा होया थारा सो नौ देविच तो उन्हें हरान हो गया कि पंजाब विद्यक तौर ते किन्ना अग्गे है वो श्वेले जड़ा है इं जाब पदर है वो केंदा स्कुलां देविच लेक्डियां है यह ने लोकान नू पता सियो पाद़ा फिर उन्हें का हरमंदर साव देविच वी कडियां है लग गया तो उथे कंदा राग कडि टाइम देना राग बदल जन दे ए चीजां उन्हें कर देख्यां नी सी अठार 1813 विच फेर अंग्रेस जड़ा सर्वे हैगा कि मतलब जड़ा सारा पंजाब जिन्हों 100% लिटरेसी कन दे है साखर्ता 100% पढ़ा होया सिगा पंजाब जी अच्छा 1870 विच बिटिश एंजुकेशन एक्ट बन दा है 1830 विच पंजाब सौफी सदी पढ़ लिख चुका है तो इंग्लेंड जड़ा उन्हों 1870 बनान दा है कनून के पढ़ाना चाहिद है लोकान उथे कोई पढ़ा लिखा है है ही नहीं सवाए शाइक हांदान जा होर जड़िया उच्छी फैमिलियां ने रॉयल फैमिलिस जाहोर कोई जड़े बहुत अलीट जिन्हों केंदे श्रेष्ट वर्ग है उन्हांगे बच्चे माड़ा मुटा पढ़ दे सी गए आम बंद्यानों पढ़ाई दा कोई पता ही नी सी बिलकुल कोरे सी पढ़ाई तो के 1870 दे विच इन्हों केंदे बिटिश एजूकेशन एक्ट पढ़ाना भी चाहिदा है कि पंजाब 1830 दे विच पूरी तरा सौ फीस सदी जे रहेगा वो साखर्ता लिटरेसी रेट हासल कर चुका सेगा तो अंग्रेजान नों एक बहुत खत्रा सी 1800 नंजा कि वो केंदे सी साढ़े लई स उन्हाने मतलब जड़ा है एक किया कि तुसी दो चीजा एक तक बंदुकां वापस करने तो पैसे मिलने के कैदे वापस क्योंके सारे नों फ्री कैदा मिलदा सी मारा ज़र अजीर सिंग विले जिनने मतलब जड़े पामे कोई मंदर है चाहे मस्जद है चाहे गुर्द्वा है उन्हानों जड़ी स्टेट दी राजवलनों जड़ी मतलब इंदाद मिल दी है ओद ये कंडिशन सीगी के तुसी नाल बच्चा नों पढ़ाओ अच्छा पढ़ान दे जुम्हेवारी सीगी मंदर मस्जद गुर्द्वारें दी के तहां ही तो अन्हों स्टेट दी हल्प मिलेगी जो स्टेट वलों मिलना है ओधी कंडिशन है रखी हो इसी के पच्चा नों पढ़ाओ अच्छा तो कैदे सारे मुख्त जड़े बंडे जंदे सीगे तो अंग्रेजान ने जदों मत अठारां सो नंजातों बाद ओश वेले किया के बंदूक का मी बाप जमा कराओ तो कैदे जमा कराओ तो बंदूक जमा करान दा एक कानना मिल दा सिगा कैदा जमा करान दे चार अन्य मिल दे सी तुसी देखो भी अंग्रेज नू कैदे या तो बंदूक करान लों चार गुना ज्यादा खत्रा नजर आ जार आ जार आ जार लोग पढ़ दिखना जाना जान पर आई देखे तरी पिछे सुटेया पर फेर भी साड़े लोग हौली हौली फेर पड़नत असी देखो जड़िया तुसी आई एस अफ से राजया जिन्निया अच्छिया नौकरिया ने तुसी उना दी पंजाबियां दी प्रतिनेता देख लोठार उन्यसों संतालीज किनिक स प्रवास ने किस तरह नुकसान किता है कि असी मदब पटने उन्यसुरें तुसी यूपी भी हार से गल कितिह्त हैं असी उत्थे भी ये बनारिश भी जाकर देखे हैं पटने भी जाकर देखे şu!!! आविधा कोई शैर कोई पिंड दखा देओ, कि तो अनू एडवर्टाइजमेंट मिल दिया थे आइलेट्स, आइलेट्स, आइलेट्स. तुसी बिहार देवीच पटना एड़ा उड़ा शैर है, कि ते देख लो जा बनारिस देख लो, कि ते आइलेट्स देख लो, कोई किते पटने देवीच एड़ने एड़र्टाइजमेंट है तो उत्थे ए है गया कि आशी तो आई-एस क्रावांगे वो कैन के साधी जेड़े संस्ता तो सब तो ज्यादा हिंदुस्तान आई-एस अफसर पैदा किते हैं जी जी असी सिरफ आइलेट पैदा कार रहे हैं 10 प्लस 2 वहाँ जाग्या उचेरी पर आईता है घूति कारती हो ती जी जी सेड passé वह सेब तो सब तो जादा-एस учरी घूलेगंये इनने सद्टा बेरागर करका वहाँ उचेरी विद्यान जीनके स्टूलन ने जाना सी ऑन है। जाक्यला 2021 और भीए सुदू चारी ने और ने àni उचे नफ्री नहीं रही उन्हा उन्हापुड है नहीं बच्चे जड़े तो जदों इक मतलब कम्पीटिशन जड़ा कट जाएगा तो फिर जड़ी क्वालिटी नाल दिन नाल थल्ले चली जाएगी फ्रीद कोट्च में उत्थे दे काले दिविच करने एक विले जन्हें चार बच अच्छे चोन बधिया बंद्यानी होएगी तो उन्हा पंदर उच्चा होएगा तो जड़ी कोई बंदर पूरे करने गिनती कि सदा पूरी करो तो फिर वो क्वालिटी ने रहेगी तो आईधा पंदर डिख जाएगा इस करके जड़ा स्टूडन ता सरे ओ ता पंजाब ता अच्छे आईएश एपेएश एरफोर्स आर्मी जाना विए उद्धर वी कंपिडिशन च भी जाना है जिनने इत्थे आईएट सेंटर ने इनने सारे हिंदोस्तां च मला करने किसी तो पंजाब दे दो परसंट सारी वस्वाइए तो जहर है कि मतलो जेडा पंजाब दुनि जुए शाओ तो पच्छड गया